आज हम बनाने जा रहे हैं naan khatai. इसके लिए एक बाउल लेंगे, उसके ऊपर छन्नी रख देंगे, फिर 1 cup maida, 2 tablespoon besan, 2 tablespoon suji और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। ध्यान रहे इसमें कोई लम्स ना रह जाए, इसके लिए हम एक स्पैचुला या चम्मच की मदद से इसे मिक्स कर देंगे। और इसे साइड में रख के दूसरे बाउल में आधा cup ghee, 3/4 cup sugar powder और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। जब तक ये फ्लफ़ी ना हो जाए तब तक हमें इसे मिक्स करना है। हम इसे चम्मच से भी मिक्स कर सकते हैं या फिर बीटर से भी मिक्स कर सकते हैं। इसे तब तक बीट करना है जब तक ये फ्लफ़ी ना हो जाए, कुछ इस तरीके से। इसमें अब हम ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून baking powder और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसमें अब हम ड्राई इंग्रेडिएंट्स 2 पार्ट्स में मिक्स करेंगे। ध्यान रखिए कि इसे हम जितना अच्छा मिक्स करेंगे उतना ही हमारी कुकीज़ बहुत अच्छी बनेगी। इसमें हमने अब दोनों पार्ट्स डाल चुके हैं। अब हम इसे अपने हाथों से पूरा कंबाइन कर देंगे ताकि जो baking soda हमने पीछे से डाला है वो सारे कुकीज़ में बराबर जा सके। और अब हम एक एल्यूमिनियम टिन ले लेंगे जिसमें हमें बेक करना है। आप कोई भी टिन ले सकते हो। मैंने कुछ इस तरीके का टिन लिया है और इसे घी से ग्रीस कर लिया है। और अब हम बनाएंगे इसके छोटे-छोटे बॉल्स और इसे हम अपने हाथों के बीच में से फ्लैट कर देंगे। ज़्यादा पतला नहीं करना है वरना हमारी कुकीज़ बहुत पतली हो जाएगी। इस, फिर इस तरीके से हम नाइफ से डिज़ाइन करके elachi powder और आलमंड थोड़ा ऊपर स्प्रिंकल कर देंगे कुछ इस तरीके से। और फिर सिर्फ 4 टू 5 कुकीज़ रखें एक बार में और उसे, और उसे बाटी ओवन में 15 मिनट्स के लिए हम बेक करेंगे। हमारे कुकीज़ रेडी है। ये चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, बेल आइकन दबाइए। Thank you.